तो हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल न्यू अपडेट पर। दोस्तों आज इस वीडियो में हम आप, आपको बताएंगे कि आप कैसे अपना जन धन योजना के तहत नया खाता खोल सकते हैं तथा जो 20 लाख करोड़ रुपए प्रधानमंत्री द्वारा देश की जनता में वितरित किए गए हैं उनमें से 41 करोड़ रुपए प्रधानमंत्री ने महिलाओं के जनधन खाते में डालने के लिए दिए हैं। जी हाँ दोस्तों, आप कैसे इन योजनाओं का लाभ ले सकते हैं। अगर आपका खाता जनधन योजना के तहत नहीं खुला है और आप खुलवाना चाहते हैं, बैंक में जाते हैं लेकिन निराश होकर वापस आ जाते हैं, हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप कैसे अपना खाता खुलवा सकते हैं। मात्र दो घंटे में आपका खाता खुल जाएगा और आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के तहत अब तक पाँच सौ पाँच सौ रुपये की दो किस्तें दी जा चुकी है तथा 20 लाख करोड़ रुपए के राहत पैकेज के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार दो हज़ार रुपये और एक एक हज़ार रुपये की किस्तें देने जा रही है। जहाँ दोस्तों दो दो हज़ार रुपये की किस्तें भी दे सकती हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे अनुरोध है, रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि आप तक ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी पहुंचती रहे। यह सभी जानकारी केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा हम आप तक पहुँचाने का कार्य करते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। स्टेप फर्स्ट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 20 लाख करोड़ रुपए का राहत पैकेज जैसे ही जारी किया, वह वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा देश की जनता में वितरित करने के लिए उन्होंने लगातार चार दिनों में देश की जनता में 18.66 करोड़ लाख रुपए अब तक वितरित किए जा चुके हैं, जिसमें से महिलाओं के जनधन योजना से जुड़े खातों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार 41 करोड़ रुपए, जी हाँ दोस्तों 41 करोड़ रुपए डालने जा रही है और यह सभी पैसा महिलाओं के अकाउंट्स में आएगा। इसकी राशि एक हज़ार भी हो सकती है, आपकी जानकारी के लिए बता दें एक हज़ार भी हो सकती है, दो हज़ार भी हो सकती है, जो जनधन योजना के तहत पैसा अकाउंट्स में आएगा। हम आपको बता दें, अगर आपका जनधन योजना के तहत खाता नहीं है और आप अपना खाता खुलवाना चाहते हैं, बैंक में जाने पर आपको मना कर देते हैं और आपका निरा, आप निराश होकर वापस घर आ जाते हैं, तो दोस्तों घबराइए नहीं, हम आपको इस वीडियो में ज़रूर बताएंगे कि आप कैसे घर बैठे ही जन धन योजना के तहत खाता खुलवा सकते हैं और जो पैसे प्रधानमंत्री द्वारा दिए जा रहे हैं वह कैसे अपने अकाउंट में आप प्राप्त कर सकते हैं, वह संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। दोस्तों एक एक हज़ार रुपये अब तक प्रधानमंत्री द्वारा दिए जा चुके हैं। अगर आपके खाता नहीं है तो आप खाता खुलवा खाता खुलवाना चाहते हैं, आपको क्या क्या करना होगा। सबसे पहले आपको बताते हैं कि जनधन योजना के तहत आपको क्या क्या प्राप्त होता है, खाता खुलवाने से आपको पहले क्या क्या दिया जाता है, इसकी क्या क्या सुविधाएं हैं। सबसे पहले दोस्तों, भारत के किसी भी बैंक में आप यह खाता खुलवा सकते हैं और इस, इसके लिए आपको खाता धारक को रुपये डेबिट कार्ड की सुविधा भी दी जाती है और आप पर जो ब्याज लगता है, जो पैसे आप इसमें जमा करते हैं, उस पर भी भारत सरकार आपको ब्याज देती है। जन धन योजना के तहत सभी खुले खातों में भारत सरकार तीस हज़ार रुपये का बीमा भी देती है। जहाँ दोस्तों, तीस हज़ार रुपये का भारत सरकार जन धन खातों से जुड़े लोगों को तीस हज़ार रुपये का बीमा देती है, इसकी सुविधा देती है। साथ ही यहाँ बता दो, इससे एक लाख रुपए का दुर्घटना बीमा भी दिया जाता है। किसी कारणवश अगर कोई व्यक्ति सदस्य दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है या उसकी मृत्यु हो जाती है तो भारत सरकार जिन महिलाओं का खाता खुला होता है जनधन योजना के तहत उन्हें एक लाख रुपए देती है। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें, इसमें अगर आपने जनधन योजना के तहत छः महीने लगातार ढंग से कार्य किया, इसका योजना का लाभ लिया, अकाउंट्स में ट्रांजैक्शन करते रहें, तो आपको उसमें पाँच हज़ार रुपये की ओवरड्राफ्ट सुविधा भी दी जाती है। जी हाँ दोस्तों, पाँच हज़ार रुपये की इसमें ओवरड्राफ्ट सुविधा भी दी जाती है अगर आप इसमें लगातार छः महीने तक अच्छे से कार्यरत रहते हैं। ओवरड्राफ्ट का मतलब यह है कि अगर आपके खाते में जीरो बैलेंस है तो आप इस खाते से दस हज़ार रुपये की राशि निकलवा सकते हैं, लेन देन कर सकते हैं, जिसके तहत आप अपनी जीविका चलाने में एक अहम भूमिका निभाने में कामयाब होंगे। प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत किसानों को बेहद ही महत्वपूर्ण लाभ दिया जा चुका है। हम आपको बता दें, इस योजना के तहत आप सरकारी नौकरी, पेंशन, स्कॉलरशिप इत्यादि भी ले सकते हैं और इसके तहत आप पूरे भारत में कहीं पे भी अपने पैसे निकाल सकते हैं, ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। आपको बता दें कैसे आप जनधन योजना के तहत अकाउंट खोल सकते हैं। या दोस्तों, आप नया अकाउंट खोलना चाहते हैं तो वो कैसे खोल सकते हैं, उसके लिए सबसे पहले आपको आपके पास संपूर्ण डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। आपके Aadhaar card, PAN card, mobile number इत्यादि सभी जानकारी आपके पास होनी चाहिए और आपको यह जानकारी बैंक में जाकर देनी होगी, जो बैंक का अधिकारी है, जो बैंक में अकाउंट्स खोलते हैं। दोस्तों ध्यान दीजिए, अगर आपका खाता वह अधिकारी नहीं खोलता है और आपको वह मना कर देता है तो हम आपको एक सबसे अहम और सुगम योजना, एक स्कीम बताएंगे जिसके तहत आप, आप केवल एक घंटे के अंदर, जैसा कि हमने आपसे कहा था, एक घंटे के अंदर आप अपना खाता खोल सकते हैं। दोस्तों वह क्या है तो चलिए बताते हैं अगले स्टेप में। आपको सीधा जनधन योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, वहां से आपको जनधन योजना से जुड़ा फॉर्म डाउनलोड करना होगा और डाउनलोड फॉर्म को करके आप अपनी संपूर्ण जानकारी उसमें भरनी होगी और एक से दो घंटे के अंदर आपको वह अकाउंट्स बैंक में देनी होगी, जिसके तुरंत एक घंटे या दो घंटे बाद आपका खाता जनधन योजना के तहत खोला जा सकता है। आपको सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर जनधन योजना की फॉर्म डाउनलोड करके उसमें ए टू जेड जो आपकी दस्तावेज जानकारी है, जो आपकी डिटेल्स है, जो बैंक में दी जाती है, वह सभी आपको भरनी होगी। दोस्तों यकीन कीजिए, मात्र एक से दो घंटे के अंदर आपका खाता तैयार हो जाएगा खुलकर और आप उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दी जा रही किस्तों का आप लाभ ले सकते हैं, चाहे वह दो हज़ार रुपये की किस्त हो, चाहे वह एक हज़ार रुपये की किस्त हो या फिर वह पाँच सौ रुपये की किस्त ही क्यों ना हो, इन सभी किस्तों का आप लाभ ले सकते हैं।
तो दोस्तों, यह थी एक महत्वपूर्ण अपडेट जानकारी जिसके तहत आप अपना जनधन खाता खुलवा सकते हैं। ऐसी जानकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आप तक हम ऐसे महत्वपूर्ण अपडेट लाते रहें और हमारे चैनल पर आप विजिट जरूर करते रहें, क्योंकि प्रतिदिन हम अपने यूट्यूब चैनल पर ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी अपडेट करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।